Hello friends, I am Preeti and welcome to my channel cooking and spices. Friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ simple और क्विक रेसिपी जो कि है bhel. इसे बनाना बहुत ही simple है फ्रेंड्स, और इसे देखते ही मुंह में पानी आ जाता है और हम अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं bhel, जो कि कुछ ही मिनटों में बनकर रेडी हो जाती है। bhel बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए एक बड़ी कटोरी मुरमुरी, इमली का पेस्ट, हरी चटनी, बारीक कटा हुआ प्याज, हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, भुना हुआ जीरा पाउडर, काला नमक, लाल मिर्च पाउडर और प्लेन वाइट नमक और चाट masala, मूंगफली के बीज जिसे कि मैंने फ्राई कर लिया है, Chivada, इसे मैंने घर पर ही बनाया है पोहे को फ्राई करके ऑयल में, बूंदी, भुजिया और बारीक कटा हुआ टमाटर। सबसे पहले हम मुरमुरी को भून लेंगे, जिससे मुरमुरी जो है वो क्रिस्पी हो जाएगी। तो सबसे पहले हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। अब हम इसमें मुरमुरी को डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे अच्छे से। भून लेने से मुरमुरी जो है वो क्रिस्पी हो जाती है और bhel खाने में अच्छी लगती है। और जब हम bhel बनाते हैं तो इसका जो क्रिस्पी टेक्सचर होता है वो बहुत अच्छा लगता है। तो हमने एक मिनट तक मुरमुरी को भून लिया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो अब हम bhel बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा बर्तन ले लिया है। इसमें हम प्याज और टमाटर को डाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप भी एक बड़ा बर्तन ही यूज़ में लें ताकि जब हम इसे मिक्स करते हैं तो ये अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो जाए। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे, हरी मिर्च और बाकी के सारे मसाले।
अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप एक बड़ा बर्तन ही लें जिससे कि जब आप इसको मिक्स करते हैं सभी चीज़ों को तो वो easily मिक्स हो जाए और इधर उधर ना गिरे। तो ये मिक्स हो गए हैं अच्छे से। अब हम इसमें धनिया पत्ती भी डाल देंगे। अब हम इसमें हरी चटनी डालेंगे, दो चम्मच हरी चटनी डाल देंगे। इमली का पेस्ट डाल देंगे, दो या ढाई चम्मच। इसको फिर से मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब हम इसमें बाकी की चीज़ें डाल देंगे, जैसे कि मूंगफली। ये सब चीज़ें हम इसमें लास्ट में ऐड करेंगे ताकि ये सॉफ्ट ना हो, क्रिस्पी ही रहे। Chivada, बूंदी मिक्स कर लेंगे इसे। अब हम इसमें मुरमुरी डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। इसे थोड़ा जल्दी मिक्स करें ताकि मुरमुरी सॉफ्ट ना हो। आप थोड़ा सा टेस्ट करके चेक कर लें कि इसमें चटनी बराबर है या आप अपने टेस्ट के हिसाब से और कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं इसमें थोड़ी सी इमली की चटनी और डालूंगी और लास्ट में आप इसमें थोड़ा सा विनेगर डाल दें या आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो मैं इसमें कुछ ड्रॉप्स विनेगर की डालूंगी और इसको मिक्स कर लूँगी जल्दी से। तो ये मिक्स हो चुकी है। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में सर्व कर देंगे।
अब हम इसको थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे धनिया पत्ती से। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, आपकी छोटी भूख का टेस्टी स्नैक बनकर रेडी है और आप इसे एंजॉय करें। तो फ्रेंड्स, आप भी मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching the video.